नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Naukri Guruji के अंदर। दोस्तों, पंजाब पुलिस का आंसर की फाइनली यहाँ पे रिलीज़ कर दी गई है। आप लोग अपने अपने मार्क्स यहाँ पे चेक कर सकते हो कि कितने मार्क्स आप लोगों के यहाँ पे बनते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों बात करेंगे कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ पीएसटी के लिए क्या रह सकती है, क्योंकि अब जो अगला स्टेप दोस्तों आप लोगों का रहेगा स्टेज टू, उसके अंदर आप लोगों का पीएसटी एग्जामिनेशन कंडक्ट यहाँ पे किया जाएगा, यानी कि फिजिकल आप लोगों का होगा, जो रेस होती है, जंप होता है, ठीक है। तो अब दोस्तों आप लोगों को देखना है कि एक्चुअल में आप लोगों को कि कट ऑफ कितनी जा सकती है। अब ध्यान में ये बात आप लोगों को रखनी है दोस्तों, ये सिर्फ एक्सपेक्टेड कट ऑफ है हमारी तरफ से, Naukri Guruji यूट्यूब चैनल की तरफ से, ये कोई ऑफिशियल नहीं है कि आप लोगों का सेम ऐसा ही आएगा। तो जितनी एक्सपेक्टेड कट ऑफ मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, तकरीबन उससे 10 नंबर नीचे वाले भी अपनी फिजिकल की तैयारी दोस्तों करके करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि जो इनके एडमिट कार्ड आएंगे मोस्टली 10 दिन पहले ही दोस्तों आएंगे, 10 दिन पहले ही आप लोगों को नोटिस देंगे ये कि आप लोगों का फिजिकल अब इतनी तारीख से है, ठीक है। तो इसलिए अपना जो फिजिकल की तैयारी आप लोग करके रखिए दोस्तों। मैं ये नहीं कहता कि आप लोग ना कीजिए या इस नंबर से नीचे वालों को आप लोगों को फिजिकली तैयारी करने की कोई बेनिफिट नहीं है, ठीक है। आप लोग तैयारी करिए अपने बेस के हिसाब से, अपने खुद के हिसाब से। अब दोस्तों मार्क्स की बात करें दोस्तों, आप लोगों ने मार्क्स वगैरह तो चेक कर लिए होंगे, जो डेढ़ सौ नंबर का पूरा का पूरा इन्होंने काउंट करके मार्क्स दे रखे हैं। आप लोगों को क्या करना है, जो नीचे वाले 50 नंबर है पंजाबी वाले, उनको माइनस यहाँ से कर देना है, यानी कि आप लोगों को 100 में से पहले 100 क्वेश्चन है ना, उनमें से ही अपने नंबर काउंट करने हैं, उनके बेसिस पे ही ये बनेगी, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों नॉर्मलाइजेशन भी यहाँ पे होगा, जिसकी हार्ड शिफ्ट थी उसके पाँच नंबर, सात नंबर, आठ नंबर यहाँ पे बढ़ेंगे भी, ठीक है। वो आप लोग बात ध्यान में दे लीजिए, यानी कि आप लोगों के नॉर्मलाइजेशन होगी जिसकी हार्ड शिफ्ट थी दोस्तों, तो उनके पाँच से सात नंबर हंड्रेड परसेंट यहाँ पे बढ़ेंगे, और उसी नॉर्मलाइजेशन के मार्क्स के बेसिस पे मैं ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ आप लोगों के लिए बता रहा हूँ। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए चलते हैं सीधे यहाँ पे। अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे दोस्तों सब्सक्राइब के बटन के ऊपर क्लिक करके बेल आइकन को प्रेस करना भी ना भूलें, ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच जाए। तो यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ की, क्या रहने वाली है एक्सपेक्टेड कट ऑफ। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों PST cut off SC M and B की। दोस्तों एससी एम एंड बी की दोस्तों जो मेल कैंडिडेट है उनकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकती है 59 से लेके 64 मार्क्स तक, यानी कि 59 से लेके अगर 64 मार्क्स के लगभग आप लोगों के नंबर हैं दोस्तों, तो मोस्टली आप लोगों का यहाँ पे पीएसटी के लिए चयन किया जा सकता है दोस्तों। यही आप लोगों के मार्क्स यहाँ पे कट ऑफ रह सकती है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों फीमेल की, फीमेल की 54 टू 58 यहाँ पे कट ऑफ रह सकती है फिजिकल के लिए, ठीक है।
अब बात करते चले दोस्तों S C R and O की, तो मेल की 66 टू 70 यहाँ पे कट ऑफ रह सकती है दोस्तों पीएसटी के लिए, और फीमेल की 58 टू 62 यहाँ पे कट ऑफ रह सकती है। तो ये कैंडिडेट अपनी फिजिकल की तैयारी पुख्ता कर लीजिए दोस्तों, मोस्टली आप लोगों का 100% यहाँ पे फिजिकल के लिए नंबर आने वाला है दोस्तों। अब बात करें दोस्तों जनरल कैटेगरी की, तो उसके अंदर क्या रहेगा दोस्तों, जो मेल कैंडिडेट है जनरल कैटेगरी के अंदर 69 टू 74 आप लोगों की जो कट ऑफ है पीएसटी के लिए वो रह सकती है दोस्तों। फीमेल की कट ऑफ है जो जनरल के अंदर 64 टू 67 रह सकती है दोस्तों। आप लोग ध्यान में लीजिए, ये ओनली पीएसटी के लिए कट ऑफ है, ना कि आप लोगों की सिलेक्शन वाली कट ऑफ है, ठीक है। तो जनरल कैटेगरी 59 टू 74 मेल और फीमेल 64 टू 67। अब बात करें दोस्तों ई डब्ल्यू एस की, दोस्तों यहाँ पे मेल की कट ऑफ रह सकती है 63 से 67 के बीच में, और जो फीमेल है उनकी 52 टू 58 यहाँ पे कट ऑफ रह सकती है दोस्तों। ये फीमेल कैंडिडेट के और मेल कैंडिडेटों की दोस्तों जो ई डब्ल्यू एस की है कट ऑफ पीएसटी के लिए वो ये रह सकती है दोस्तों। तो अब लास्ट में बात करते हैं दोस्तों बैकवर्ड क्लास यानी कि बीसी के लिए जो कट ऑफ है वो कितनी रह सकती है, 67 टू 70 रह सकती है दोस्तों मेल कैंडिडेटों के लिए, 57 टू 60 रह सकती है फीमेल कैंडिडेट के लिए दोस्तों। तो ये थी एक्सपेक्टेड कट ऑफ सभी कैटेगरियों की दोस्तों, जो कि आप लोगों ने देखी अभी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में आप लोगों के कितने मार्क्स बने दोस्तों वो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मेरे को ज़रूर बता दीजिए। मिलते हैं वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, जय भारत।